क्या हो अगर मैं तुम्हें कहूँ कि God valley टू जैसा कुछ होने वाला है एंड वहां पर Monkey D. Dragon देखने को मिलेगा और वो एक्शन करता हुआ भी नजर आएगा, because God valley two होने वाला है, ऐसा मुझे पूरा फील आ रहा है। मैंने परसों को ना एक सब्सक्राइबर के साथ बात किया एंड उससे मुझे पता चला, बिकॉज ये चीज मेरे दिमाग से अचानक से हट गया था एंड मेरे दिमाग में अचानक से ये बात घुसेड़ दिया जाता है कि जो God valley में जो चीज इंसिडेंट हुआ था ना, वो हर तीन साल में होता है। हालांकि जो लोग मांगा रीडर है उन्हें ये बात डीप में पता होगी, जो लोग एनिमे वॉचर है उनको अच्छे से नहीं पता होगी। और अगर तुम सिर्फ God valley के बारे में जानने के लिए आए हो तो यार इस वीडियो को बिंदास देखना, बिकॉज इसमें मैं God valley के बारे में भी बताऊंगा। बस तुम इतना ही सुने होगे शायद से कि वहां पर garp एंड रॉजर ने मिलकर रॉक्स पायरेट को हराया था, लेकिन वहां पर सिर्फ ये ही नहीं हुआ था, इससे बड़े बड़े कांड हुए थे। तो उन सब चीजों को लेके चलो डिस्कस करते हैं और थोड़ा God valley के बारे में जान लेते हैं। तो बेसिकली होता है क्या, हमें कुमा की बैक स्टोरी के थ्रू हमें God valley के बारे में जानने को मिलता है, प्लस God valley के अंदर कौन कौन स्ट्रॉन्गेस्ट बीइंग मौजूद थे उसके बारे में भी जानने को मिलता है। जहां पर एक और हमें रॉक्स पायरेट का पूरा क्रू रिवील किया जाता है, प्लस वही दूसरी ओर सिर्फ रॉजर अकेला नहीं था, रॉजर के साथ उसका भी पूरा क्रू था, प्लस Monkey D. Garp उसको इन सबको रोकने के लिए भेजा गया था। वहां पे सिर्फ garp मौजूद नहीं था, गॉड्स नाइट भी मौजूद थे। खैर इतना कुछ पता है। ये तो हो गए वो कैरेक्टर्स जो God valley के अंदर मौजूद थे। अब God valley में सीन क्या चल रहा था इसके बारे में भी थोड़ा हम लोग शॉर्ट में जान लेते हैं, उसके बाद थ्योरी में आगे बढ़ेंगे। तो होता क्या है, वर्ल्ड गवर्नमेंट क्या करती है, हर तीन साल में एक आइलैंड को चूज करती है जो आइलैंड उसे टैक्स नहीं दे पाती है। अगर वो आइलैंड उसे टैक्स पे नहीं कर रही है तो उसके लिए वो वेस्ट है एंड इस वजह से वहां पर वो लोग पबजी खेलते हैं। नहीं समझ में आया तो देखो, वहां पर एक गेम खेला जाता है जहां पर वो गॉड्स नाइट को उतार देती है वहां के लोगों का नरसंहार करने के लिए, और हर एक इंसान को रैबिट बोल के बुलाया जाता है। एक तरह से इंसानों का शिकार किया जाता है और वहां पर जो भी सबसे ज्यादा शिकार करके आता है, एक तरह से सारे इंसानों के ऊपर पॉइंट्स लगे रहते हैं और जो भी बंदा सबसे ज्यादा पॉइंट्स इकट्ठा करके आता है उसको स्पेशल प्राइज दिया जाता है। डेविल फ्रूट भी हो सकता है, कुछ पावर्स भी हो सकते हैं, मतलब कुछ ना कुछ खास चीजें दी जाती है। ये वाली जो चीजें हुई है ना, ये सारी चीजें यार समय के साथ साथ चलती आई हैं। हर तीन साल में ये चीज होता है और ये बात हमेशा दबा हुआ रह जाता है, बिकॉज ये लोग अचानक से उस आइलैंड को चुन करके वहां पर हमला कर देते हैं और ये शिकारी वाला गेम चालू होता है। God valley इंसिडेंट वहां पर बिल्कुल भी नहीं होता। वहां पर एक्चुअली में वर्ल्ड गवर्नमेंट ने एक सबसे बड़ी गलती कर दी कि उन लोगों ने पायरेट आइलैंड जो हाचिनोसु, जो रॉक्स पायरेट का अड्डा हुआ करता था, वहां से कोई ट्रेजर या क्राउन ज्वेल टाइप का एक चीज चुरा लिया, जिसके बारे में हमें बस नाम मेंशन किया गया है और वो चीज क्या है वो चीज हमें नहीं पता। उसे एक तरह से पायरेट्स का कोई खास ट्रेजर के रूप में माना गया एंड यही चीज ये लोग चुरा लेते हैं। तो भाई रॉक्स पायरेट बदला लेने आती है एक तरह से और उसको रोकने के लिए खुद रॉजर आ जाता है। रॉजर के आने की वजह से garp वहां पे आ जाता है एंड वहां पर पहले ही गॉड्स नाइट मौजूद थी, साथ ही साथ वहां पर सैटन भी था, राबात, कुमा, गिनी एंड इवानको की ये सब बच्चे हुआ करते थे। यहाँ पर बहुत खतरनाक वॉर चलती है और उसका रिजल्ट तुम सबको पता है क्या हुआ था, जिसके बारे में हमें कहानियां सुनाई जाती है। अब अगर तुम देखो, मैंने एक बात बताया है इसके अंदर की वर्ल्ड गवर्नमेंट हर तीन साल में एक आइलैंड चूज करती है एंड वहां पर वो जा करके ये डेथ गेम स्टार्ट करती है। इस गेम के अंदर क्या क्या वो सब चीज तो बता दिया, जो भी आइलैंड उसको टैक्स नहीं देगा उसको इस तरीके से उसके साथ गेम खेला जाएगा। ये सब चीज खत्म। अब आते हैं Monkey D Dragon पे। अगर तुम एक चीज देखो, अभी करंटली जो चीजें चल रही है, ओडा सेंसे उन कैरेक्टर्स की पावर को धीरे धीरे शो करते जा रहे हैं जिनका पावर छिपाया गया है। शैंक्स का पावर छिपाया गया था, उसका पावर शो किया गया। garp का पावर छिपाया गया था, उसका पावर भी शो किया गया। अब अगर कोई कैरेक्टर बचा जिसका पावर शो करना चाहिए, वो कोई और नहीं, अपना लूफी का बाप। ये character one of the strongest being होगा one piece के अंदर। इसका पावर क्या है इसके बारे में हमें नहीं पता, लेकिन बहुत सारी थ्योरीज बनती है कि इसके पास विंड रिलेटेड या फिर मौसम रिलेटेड कोई पावर होगा। Because जब लूफी को यार एग्जीक्यूट कर रहा था बगी, तो उस समय पे बिजलियां तक कड़की थी, प्लस वहां पे तूफान भी आ गया था। एंड ड्रैगन जैसा कैरेक्टर यार स्ट्रांग ना हो, ये हो नहीं सकता। साथ ही साथ वो पहले मरीन भी रह चुका है, लेकिन उसे वो जस्टिस नहीं पसंद आया तो उसने वो सब चीज छोड़ दिया और उसी के खिलाफ अब ये रेवोल्यूशनरी आर्मी चला रहा है। वैसे अगर देखा जाए तो ओडा सेंसे को इसका पावर शो करना जरूरी है, because ओडा सेंसे अब तक बहुत सारे कैरेक्टर्स का पावर शो कर चुके हैं। शैंक्स का पावर दिख गया, garp का पावर दिख गया, अब बस लूफी का बाप का पावर दिखना बाकी है। अब तुम जरा सोच करके देखो, तीन साल होने वाले हैं एंड वर्ल्ड गवर्नमेंट हो सकता है एक नया आइलैंड चूज करे एंड वहां पर दोबारा से वो बैटल रॉयल वाला डेथ गेम खेले और इस चीज को रोकने के लिए ड्रैगन वहां पर एंट्री मार दे। यहाँ पर तुम्हारे दिमाग में एक चीज आ सकता है कि आखिर ये मैं इतने कंफर्म तौर पे क्यों कह रहा हूँ। तो देखो, God valley का इंसिडेंट पूरा हो करके अड़तीस साल बीतते हैं और एक और चीज हमें मांगा के अंदर बताया गया है कि ये डेथ गेम हर तीन साल में होता था। तो वहां से तुम ना तीन साल तीन साल करके हिसाब लगा लो, अड़तीस साल हुए हैं, उनचालीसवां साल होने वाला है। बेसिकली सीन क्या, लूफी जब से अपनी जर्नी में निकला है वो जितने भी समय गुजारा है ना वो सब मिला जुला करके दो साल ग्यारह महीने और पांच दिन होते हैं, मतलब बारहवां महीना पूरा होने वाला है, जिसके बाद ये तीन साल पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे एंड यहाँ पर हो सकता है डेथ गेम दोबारा से कोई ना कोई आइलैंड को चूज करके किया जाए। मार्को के अकॉर्डिंग जितना हमें one piece के अंदर अब तक आइलैंड दिखाए गए हैं वो सब कुछ भी नहीं है। one piece के अंदर दो करोड़ से भी ज्यादा आइलैंड्स है एंड ये चीज हमें मांगा के अंदर ऑलरेडी रिवील करके रखा गया है। तो तुम सोच करके देखो यार, one piece वर्ल्ड इतना बड़ा है एंड ये दो करोड़ आइलैंड्स वाले सभी के सभी तो टैक्स नहीं देते होंगे। तो वर्ल्ड गवर्नमेंट क्या करती होगी, हर तीन साल में किसी ना किसी आइलैंड को चूज करती है एंड वहां पर वो डेथ गेम स्टार्ट कर देती है। अब जरा सोच के देखो, तीन साल पूरे होने वाले हैं, तो यहाँ पर पक्का वर्ल्ड गवर्नमेंट कोई ना कोई आइलैंड को टारगेट करेगी एंड वहां पर वो गेम स्टार्ट करेगी। अब यहाँ पर आते हैं थोड़ा ड्रैगन के ऊपर। ड्रैगन के पास अब यहाँ पे सबसे सुनहरा मौका है, because इससे पहले वो वर्ल्ड गवर्नमेंट के खिलाफ बस लड़ाई कर रहा था, इनडायरेक्ट तौर पे, खुले तौर पे नहीं भिड़ रहा था। पर अब उसके पास चांस है क्योंकि डॉक्टर वेगापंक ने वर्ल्ड गवर्नमेंट का काला चिट्ठा खोल दिया है। तो हो सकता है बहुत सारे लोग विश्वास ना करें, लेकिन बहुत सारे लोग हो सकता है उसके ऊपर विश्वास भी करे। तो मेरे हिसाब से समय आ गया कि अब ड्रैगन को आना चाहिए। जब ये God valley जैसा कोई आइलैंड को टारगेट करेंगे, डिस्ट्रॉय करेंगे, वहां के लोगों को मारेंगे, तो वहां पर रेवोल्यूशनरी आर्मी को जाना चाहिए और उनकी जान बचानी चाहिए, क्योंकि अगर वो लोग बचाएंगे तो ज्यादा से ज्यादा लोग उनके सपोर्ट में आएंगे। प्लस यहाँ पर कुछ लोगों का मानना ये हो सकता है कि अड़तीस साल पहले God valley वाला इंसिडेंट हुआ था और उसके बाद अब जाके क्यों होगा। ऐसा नहीं है दोस्त, अड़तीस साल पहले हुआ था, ये चीज हमें बताया गया है, बिकॉज वर्ल्ड गवर्नमेंट उससे पहले से करती हुई आ रही है। जब से वर्ल्ड गवर्नमेंट स्थापित हुआ ना, वो हर तीन साल में कोई ना कोई आइलैंड को चूज करके ऐसे ही मारती रहती है। प्लस क्या तुमको लगता है ये सारी चीजें करके वो दुनिया को बताएंगे कि हम ऐसे ही आइलैंड्स को चूज करते हैं मारने के लिए? नहीं बताएंगे यार। जैसे यार वर्ल्ड सेंचुरी का इतिहास छिपा रखा है या को मिटा रखा है, उसी तरीके से ये लोग इस काले राज को भी काला राज बन के ही रहने देते होंगे। वैसे तुम्हारा क्या मानना है इस थ्योरी के लेके, मुझे comment बॉक्स में बताना मत भूलना। रही बात थ्योरी के गलत होने की, तो मुझे लगता है कि थ्योरी गलत होगा, बिकॉज ओडा सेंसेई हमेशा थ्योरी इसकी मारते रहते हैं। पर तुम्हें ये थ्योरी कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में बताना मत भूलना, बिकॉज मैं सुनना चाहता हूँ तुम्हारा ओपिनियन। रही बात वीडियो को पसंद करने की, तो पसंद आया तो लाइक मारो, चैनल पे नए आ गए तो इस चैनल को सब्सक्राइब मारो और हाँ बेल आइकन को भी ऑन कर देना, प्लस Instagram पे भी शेयर कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।